Jai Shri Krishna. Laddu Gopal के भक्त में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे विवाह पंचमी के बारे में। margashirsha मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को विवाह पंचमी कहा जाता है। कहते हैं इसी दिन भगवान श्री राम ने माता सीता के साथ विवाह किया था। हम घर पर ही भगवान श्री राम और माता सीता की सालगिरह किस प्रकार से मना सकते हैं और इस दिन का क्या महत्व है, चलिए जानते हैं। इस दिन भगवान श्री राम और माता सीता की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इसी के साथ ही यदि संभव हो तो भगवान श्री राम और माता सीता के लिए केसर युक्त खीर बनानी चाहिए और उन्हें भोग लगानी चाहिए, क्योंकि भगवान श्री राम को केसर से बनी हुई खीर अति प्रिय है। इसके साथ ही यदि संभव हो तो आप ओम जानकी वल्लभाय नमः इस मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। भगवान श्री राम जहाँ मर्यादा पुरुषोत्तम का आदर्श उदाहरण है, वहाँ माता सीता भी एक आदर्श पत्नी, आदर्श पुत्री और आदर्श नारी हैं। माता सीता के व्यक्तित्व पर कई कथाएं हमें रामायण व रामचरितमानस में सुनने पढ़ने को मिलती हैं। उन्हीं में से एक कथा आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। एक समय की बात है, जब माता सीता का विवाह भगवान श्री राम से हुआ तो उन्होंने सबसे पहले रसोई में खीर बनाई थी। वह उन्होंने सबको वो खीर परोसी। कहा जाता है कि जो महाराज दशरथ की कटोरी में खीर थी, उस खीर में एक तिनका था। माता सीता ने उस कटोरी में से उस तिनके को निकाला और उस तिनके को नज़र भर देखा। वह तिनका जलकर भस्म हो गया। तब महाराज दशरथ ने माता सीता से कहा कि आप साक्षात जगत जननी हैं, सभी प्राणियों का पालन करने वाले हैं। आप भूल से भी कभी भी अपने शत्रु को नज़र भर मत देखिएगा, क्योंकि यदि आपने ऐसा किया तो आपके शत्रु का भी वही हाल होगा जो इस तिनके का हुआ। माता सीता ने सदैव इस बात का स्मरण रखा। और कहा जाता है जब माता सीता रावण के वहाँ अशोक वाटिका में थी, तब वह रावण से कभी भी सीधी दृष्टि मिलाकर बात नहीं करती थी। वह सदैव एक तिनके का सहारा लेती थी और तभी रावण से बात किया करती थी, ताकि रावण उनकी दृष्टि से जलकर भस्म ना हो जाए, क्योंकि यदि ऐसा हो जाता तो भगवान श्री राम रावण का उद्धार नहीं कर पाते। ऐसा था माता सीता का चरित्र। तो उम्मीद करती हूँ कि ये कथा आपको अच्छी लगी होगी और आप भी आज के दिन भगवान श्री राम और माता सीता की सालगिरह अवश्य मनाएंगे। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह की वीडियोस आप तक लाती रहूँ। जय माता दी, जय सिया राम।